हेलो, नमस्कार, वेलकम, सभी का स्वागत है हमारे Vacancy Era Education में। तो दोस्तों आज हम बड़ी अच्छी खबर की बात करने वाले हैं, खासकर अब हो गया इंतज़ार ख़त्म दसवीं पास वालों के लिए भी स्पेशल, सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास वाले विद्यार्थी इस वीडियो को देखेगा। आज कई ऐसे कमेंट देखे मैंने आ, कि कमेंट के अंदर सिर्फ दसवीं पास वाले विद्यार्थियों की रिक्वायरमेंट थी, हम दसवीं पास है, अगर आप हमारे लिए कोई वैकेंसी हो तो ज़रूर अपडेट कीजिएगा। तो दोस्तों आज आप लोगों के लिए अच्छी खबर है और आप लोग इसमें सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास वाले विद्यार्थी सीधी भर्ती बिना एग्जाम दिए नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। पोस्टों की संख्या कम है पर फिर भी आप एक बार अपनी किस्मत को आजमा सकते हैं और इस भर्ती का पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेट लिमिटेड, इससे रिलेटिव कई ऐसी संस्थाएं जिसमें डब्ल्यू बी वर्क डिपार्टमेंट के या डी ई ओ की भर्तियां हैं या फिर कई ऐसी वैकेंसियां हैं जिन पे आप लोग आवेदन करेंगे और नौकरी प्राप्त कर पाएंगे। इंडियन ऑयल की जो संस्था है उनकी अलग-अलग संस्थाओं की बात मैं करूंगा, जैसे कि एन ए पी एस की या डी ई की या डब्ल्यू बी की अलग-अलग वैकेंसियां अपडेट हुई है। इसमें आ, किसी प्रकार का कोई एग्ज़ाम नहीं देना होगा, आपकी बस शॉर्ट लिस्ट यानी कि मेरिट लिस्ट के अनुसार जारी होगा। इसका आपको मैं बता दूं किसी प्रकार का कोई विज्ञापन जारी नहीं हुआ, एकदम आपको इसकी सीधा जहां से आप लोग आवेदन करेंगे वहीं पे आपको इसकी पूरी डिटेल प्राप्त होगी और वहीं से आप इसमें आवेदन या प्रक्रिया के बारे में पूरी डिटेल देख पाएंगे। तो दोस्तों मैं सारी चीज़ें क्लियर करूंगा। आवेदन प्रक्रिया सबसे पहले मैं बात करूंगा फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है और फॉर्म को अप्लाई करने के बाद कैसे इसकी हार्ड कॉपी आपके पास रखनी है और हार्ड कॉपी को आप कहाँ जमा करवाएंगे, ये सारी चीज़ें हम आगे बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस अपडेट को। जो विद्यार्थी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन कर सकते हैं, आने वाले हर एक नोटिफिकेशन की जानकारी सबसे पहले आप ले पाएंगे। तो दोस्तों हर रोज़ की तरह हम आपको हमेशा एक नई वैकेंसी के साथ अपडेट करते हैं। आज मैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट से ही बात करूंगा, लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आपने कई बार नाम सुना होगा कि रेलवे में अप्रेंटिस निकली हुई है, डीआरडीओ में अप्रेंटिस निकली हुई है, इसरो में अप्रेंटिस निकली हुई है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेट में अप्रेंटिस निकली हुई है, जिनमें आईटीआई वाले विद्यार्थियों की डिमांड की हुई है। तो दोस्तों अक्सर जब भी अप्रेंटिस की वैकेंसी अपडेट होती थी तो उसमें आईटीआई वाले प्लस में आईटीआई वाले विद्यार्थियों की डिमांड होती थी। तो यहाँ पे अब जो वैकेंसी अपडेट हुई है इसमें किसी प्रकार की कोई आईटीआई की डिमांड नहीं है। मैं एक बार फिर से कह देता हूँ, इसमें सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास वाले विद्यार्थियों को ही मौका दिया गया है। अगर आप एक दसवीं पास के स्टूडेंट हैं तो आप इस वैकेंसी का आवेदन कर सकते हैं। और इसमें वन ईयर बाद आप ट्रेनिंग बेस पर रखने के बाद, यानी कि आपको वो अप्रेंटिस करने के बाद एक साल बाद आपको परमानेंट नौकरी भी दी जाएगी। सारा विवरण इसमें दिया हुआ है, देखिएगा। इसमें मैं पहले भी कह चुका, इसका कोई विज्ञापन जारी नहीं हुआ, ये इसकी ऑफिशियली वेबसाइट है। ऑफिशियली वेबसाइट पे देखें, सबसे पहले हम बात करें आवेदन प्रक्रिया के ऊपर, तो यहाँ से आप लोग इस फॉर्म को जमा करवाएंगे। ये मैं आपको लास्ट में दिखाने वाला हूँ कैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे इसमें फॉर्म भर पाएंगे। अब यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले स्थापना की बात करें, पहली संस्था की हम बात करें जिसमें इंडियन ऑयल कॉरपोरेट की है, आ, कोड संख्या दी हुई है। सैलरी की बात करें, स्थापित सैलरी यहाँ पे दी हुई है आपको, इतने दिनों तक, इतने दिवस तक कार्य दिवस की अवधि होगी, और सरकार द्वारा पंजीकरण कराया जाएगा, किन राज्यों में होगा, ये सारा विवरण यहाँ पे भी आप देख पाएंगे। नेक्स्ट आप जिसकी बात करें तो स्थान वही सेम है और ये पश्चिमी क्षेत्र से है, बॉम्बे से है और बॉम्बे महाराष्ट्र से है। इसमें जिला कोड दिया हुआ है, बॉम्बे में ही आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी और वहीं पे आपको जॉब करने का मौका मिलेगा। इसी दौरान हम नेक्स्ट अगली वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे देखिएगा, घरेलू डाटा ऑपरेटर की वैकेंसी है, एन ए पी सी की संस्था है। इसमें ऑपरेटर डिपार्टमेंट की वैकेंसी अपडेट हुई है। इसमें आप सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मंथ के लिए ही आपको ट्रेनिंग बेस पे या अप्रेंटिस के लिए रखा जाएगा, फिर उसके बाद आपको परमानेंट नौकरी दी जाएगी। Training block base of training, जो डाटा ऑपरेटर की ट्रेनिंग जॉब के अनुसार जो इसमें चौदह चार सौ घंटे का बारह मंथ का टाइमिंग दिया हुआ है, उसके अनुसार आप इसमें नौकरी कर पाएंगे। यहाँ पे देखिएगा ऑपरेटर नेम, जिसमें डाटा एंट्री की 2.0 के अनुसार विज्ञापन जारी हुआ है। और नंबर ऑफ ओपनिंग 10 पोस्ट इसमें दी हुई है। स्पेशली इसमें 6000 से साढ़े नौ हज़ार तक आपको सैलरी दी जाएगी। जेंडर की बात करें, इसमें महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं, सभी कैटेगरी के आवेदन कर सकते हैं। इसमें बेनिफिट आपको क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपके पास सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास की क्वालिफिकेशन होगी। तो यानी कि दोस्तों ये तीन से चार लाइनों में आपको सारी चीज़ें दी हुई है जिनमें आप लोग आवेदन करेंगे। आवेदन करने के लिए ये विवरण दिया हुआ है, आप लोग कैसे कैसे इसमें नौकरी करेंगे, सारी जानकारी एक छोटे से ऑफिशियल वेबसाइट के फर्स्ट पेज पे ही आपको उपलब्ध करवाई हुई है। अब मैं बात करूं इसके आवेदन प्रक्रिया के बारे में, तो यहाँ पे आप लोग आवेदन भी देख पाएंगे, अपने लैपटॉप या मोबाइल से इसे आवेदन कर सकते हैं। और मैं अब आपको सिर्फ और सिर्फ मोबाइल से ही आपको आवेदन प्रक्रिया के बारे में ज़रा सी अपडेट दूंगा, जिससे आप लोग आवेदन कर पाएंगे और उसके बारे में जान पाएंगे। मैं प्रोसेसर बताऊंगा, जिसने जो विद्यार्थी पहले अगर आवेदन कर चुके हैं, जो पहले इसमें आवेदन कर चुके हैं वो सिर्फ अपने रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड लगा के ही इसमें लगा सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और जो पहली बार एक्टिव हो रहे हैं या जो पहली बार इसमें आवेदन करना चाह रहे हैं वो रजिस्ट्रेशन एक्टिव पे क्लिक कीजिएगा।
आपको यहाँ पे दसवीं बारहवीं के roll number, photo signature upload करने होंगे। इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना होगा। इसके बाद आप अपना फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं और अपनी हार्ड कॉपी को साथ में रखें। जिस दिन आपको बुलावा आएगा उस दिन आपको बुलाया जाएगा और सीधा आप अपने हार्ड कॉपी को जमा करवा सकते हैं। बस आपको यहीं पे वही विद्यार्थी ध्यान से सुने जिनकी अच्छी खासी परसेंटेज है दसवीं में और वो नौकरी करना चाहते हैं, तो आप वन ईयर की अप्रेंटिस करने के बाद यहाँ पे परमानेंट नौकरी कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी वैकेंसियाँ हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगली बार न्यू वैकेंसी के साथ फिर शुरुआत करेंगे। कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू। जय हिंद दोस्तों।